Hello everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने ये बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही आसान सा स्वेटर डिज़ाइन बताने वाली हूँ, जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने सैंपल के तौर पे बना करके रखा हुआ है। आप इस डिज़ाइन को ना फुल बाजू के स्वेटर बनाती हैं तो आप उसमें अप्लाई कर सकती हैं इस तरीके से, बहुत ही प्यारा नज़र आएगा। मोजे वगैरह में भी दे सकती हैं। टोपी बनाइए, उसका बहुत प्यारा लगेगा। छोटे बेबीज़ हों, बड़े बेबीज़ हों, उसके स्वेटर में आप बना सकती हैं, टोपी बना सकती हैं। मफलर भी बनाएंगी ना पूरे आप इस तरीके से, तो वो भी बहुत प्यारा नज़र आएगा, जैसा कि आप देख पा रही हैं। ये सामने से कुछ ऐसे नज़र आएगा और बैक साइड से कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, तो उलझन बिल्कुल भी नहीं है। तो आप इसे हर उम्र के लोगों के लिए बना सकती हैं, जैसे बड़े लोगों के लिए भी जेंट्स स्वेटर में भी आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकती हैं। इसे मैंने दो भागों में बांट करके रखा है, एक ऐसे सिंपल ही गैप दिया है, आप चाहें तो सिर्फ इसको ही बना सकती हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए फटाफट बनाते हैं इस डिज़ाइन को, और मैं इसे स्टार्टिंग से आपको बना करके बताऊँगी कि कैसे आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। तो यहाँ पे मैंने बॉर्डर बना लिया है, आपका टाइम वेस्ट ना हो तो आप बॉर्डर बनाने के बाद ही इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हैं। तो दो कलर के ऊन में ये इस पैटर्न को बनाना है, तो यहाँ पे मैं यह रेड कलर का ऊन ले रही हूँ। तो क्या करना है ना, पहले फंदे को आपको इस तरीके से लेना है, पाँच प्लस एक छः छः फंदों का ये पैटर्न बनेगा। तो हमें स्टार्टिंग से ही क्या करना है, इसे अलग कलर का ऊन इसमें जोड़ देना है। तो देखिए क्या करेंगे, एक्स्ट्रा फंदे हैं, फिर यहाँ से हम जो है पांच फंदे लेंगे, जैसे एक दो हो गया, तीन चार और ये पाँच, पाँच फंदे ले लीजिए। फिर उनको एक फंदे को ऐसे स्किप कर लेंगे, छठा फंदा है इसे उतार लेंगे, फिर से पांच फंदे सीधे बीनेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच फंदे सीधे बीनेंगे, छठे फंदे को उतार लेंगे, स्किप करेंगे, वापस से एक दो तीन चार पाँच, छठे फंदे को उतारेंगे। इसी तरीके से ना आपको पूरी सिलाई बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। जितना भी आपने फंदे ले रखे हैं उन सभी को ऐसे पाँच पाँच फंदे और एक ये एक्स्ट्रा फंदे, छः छः फंदों में हमें बांट करके इसको सीधा बना लेना है। देखिए पांच फंदे अलग कलर का और जो भी आपने बॉर्डर का बेस लिया था ना उसको लेना है। एक दो तीन चार पाँच, फिर एक फंदा ऐसे और फिर एक दो तीन और ये चार। ये हो गया। फर्स्ट सिलाई हमारी हो गई कंप्लीट डिजाइन की। अब हम सेकंड सिलाई आएंगे बैक साइड से। तो बैक साइड से क्या करेंगे, देखिए ऐसे लेंगे और सीधा बीनेंगे, एक दो तीन चार। अब इसको वापस से हमें क्या करना है ना, उतार लेना है, इसे बीनना नहीं है क्योंकि अलग कलर का ऊन है ना इसलिए। तो इस तरीके से जो फंदे हमने उतारे थे पहली सिलाई में, उसे हमें दूसरी सिलाई में भी बीनते समय इसे उतार लेना है और ये धागा जो है ना इधर ही रहेगा। देखिए ऐसे, देखिए इसे हमें कुछ नहीं करना है। ये जो फंदे धागे नज़र आ रहे हैं यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, तो आगे ही इसको धागे को रखना है कि हमें नेक्स्ट डिजाइन में ना इसी काम आएंगे। और ये सभी फंदे सीधे बीन रहे हैं हम, आप ध्यान रखिए। ऐसे उतारेंगे और फंदे को सीधा बीनेंगे। इसमें कोई भी फंदा ना घट नहीं रहा है और कोई भी फंदा बढ़ भी नहीं रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जिसे भी उल्टा सीधा बनाने आती है ना, बीनने आता है, वो भी आप इस डिज़ाइन को बना सकता है बहुत आराम से। जो नए स्वेटर बनाने वाले हैं, जिसे कि फर्स्ट टाइम स्टार्ट कर रही हैं, वो भी इस डिज़ाइन को बना सकता है बहुत आराम से। फिर भी कोई दिक्कत आए ना तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकती हैं, मैं आपकी हेल्प करूँगी। तो सेकंड सिलाई भी हमें हो गई कंप्लीट और इसी तरीके से हमें देखिए तो फ्रेंड्स सेकंड सिलाई हो गई हमारी कंप्लीट। कुछ इस तरीके से पूरी डिजाइन नज़र आ रही है, सामने से कुछ ऐसे और बैक साइड से कुछ इस तरीके से। अब हम बीनेंगे इस डिज़ाइन का तीसरी सिलाई। तो क्या करेंगे, ये लाल वाले ऊन जो है इसको छोड़ देंगे और जो भी हमने बेस का कलर ले रखा है ना उसको हम बीनेंगे इस तरीके से। देखिए, और इसे भी हमें वापस से क्या करना है ना, सीधा सीधा बीन लेना है। और ये वाले फंदे को भी हमें जो हमने स्किप करा था उसको भी हमें सबको सीधा सीधा बीन लेना है। देखिए मतलब तीसरी सिलाई हमें पूरी सीधी सीधी बीन करके कंप्लीट कर लेनी है, कोई भी फंदे स्किप नहीं करने हैं। तीसरी सिलाई राइट साइड से सभी फंदे सीधे इस तरीके से बीनेंगे। अब ये वाले फंदे जो हैं हमारे पास, इसका हम नेक्स्ट जो है लाइन में इसे यूज करेंगे, काम करेंगे, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा। तो पूरी सिलाई हमें कर लेनी है ऐसे ही कंप्लीट।
तो ये हो गई हमारी राइट साइड। अब हमें बैक साइड से सभी फंदे उल्टे उल्टे बिन लेने हैं, इसमें कुछ भी बदलाव नहीं करने हैं और सभी फंदे वापस से उल्टे उल्टे बिन लेंगे। इस तरीके से सभी फंदे उल्टे बिन लेते हैं। अब देखिए ये हो गया कंप्लीट चौथी सिलाई। अब पांचवी सिलाई की बारी आई। पांचवी सिलाई में ध्यान से देखिएगा कि क्या करना है। तो हमने स्टार्टिंग में पांच फंदे जो यहाँ से यहाँ तक जो लिया था ना, उसके तीसरे वाले फंदे को यहाँ से उठाएंगे, जैसे पांच फंदे के बीच वाले फंदे को। ये हो गया एक और ये दो, दो फंदे। अब ये तीसरे फंदे को स्किप करेंगे। अब बचे इधर से एक और ये दो, दो फंदे, टोटल मिला के पांच फंदे हो गए। अब जो हमने पहली सिलाई में पांचवें फंदे को रखे थे ना, ये वाले जो फंदे थे, इसको देखिए ऐसे सिलाई से नीचे लेके जाएंगे नीचे से, और फिर ये रेड वाले ऊन को ऐसे लेकर के आएंगे, फिर इसको हमें छोड़ना है ऐसे। अब देखिए क्या करना है, एक दो तीन हो गए, चार और ये पाँच। अब पांच फंदे हो गए बीच में, और इस वाले छठे फंदे को स्किप करेंगे, उतारेंगे जैसा कि स्टार्टिंग में किए थे वैसे। अब वापस से एक दो और ये तीसरा वाला फंदा बीच में है, तो ये वाले फंदे ध्यान में है ना जो हमने पहले सिलाई में छोड़ा था, तो ये हो गया। ऐसे लेंगे नीचे से, फिर इसको सीधा बीनेंगे, फिर इसके नीचे से ऐसे लेकर के आके ऊपर कर लेंगे। देखिए ऐसे। अब यहाँ पे भी पांच फंदे होने चाहिए, तो ये हो गए तीन चार और ये पाँच। फिर छठे फंदे को उतारेंगे, फिर पांच फंदे, एक दो, तीसरे वाले फंदे को ऐसे नीचे से लेके आएंगे ऐसे, देखिए। फिर एक दो तीन, तीसरे वाले फंदे को स्किप करना है। पांच फंदे हो गए, इस वाले फंदे को स्किप करेंगे, उतारेंगे, एक दो, वापस से नीचे से लेके आएंगे ऐसे ऐसे, फिर से एक दो, और ये छठे फंदे को उतारेंगे, एक दो, नीचे से लेके जाएंगे ऐसे, एक दो, फिर इसको उतारेंगे। तो इसी तरीके से ना ये पूरी जो पैटर्न बनेगी आपकी, बहुत ही प्यारी सी पैटर्न है और आप इसे हर उम्र के लोगों के लिए बना सकती हैं। कुछ इस तरीके से देखिए।
तो नेक्स्ट आपको बस उसी तरीके से रिपीट करते जाना है कि नेक्स्ट वाले जो सिलाई है ना, मैं आपको बता ही देती हूँ। ये हो गया, देखिए ऐसे उल्टा बिन लेना है, ये हो गया। फिर वो गांठ वाले फंदे आएंगे तो ये फंदे को स्किप करेंगे, फिर से पांच फंदे को उल्टा बीनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। फिर से इस वाले फंदे को उतारेंगे, पांच फंदे सीधे बीनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। फिर से इसे उतारेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। सिंपल, बहुत ही आसान है इस डिज़ाइन को बनाना। देखिए ऐसे बनाते जाइएगा तो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। यहाँ पे मैंने सैंपल के तौर पे बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बना करके रखा हुआ है। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आए होंगे और वीडियो समझ आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you.